दोस्तों, इरेक्टाइल डिस्फंक्शन जिसे हम ईडी भी बोलते हैं, ये तनाव ना आने की एक बड़ी समस्या होती है और जिन लोगों को ये समस्या होती है उनके लिंग के अंदर इरेक्शन पूरी तरह से नहीं आ पाता, ढीलापन रहता है, तनाव में कमी रहती है, लूज रहता है, ढीला रहता है, जिसकी वजह से उनका वीर्य ना बन पा रहा है ना बढ़ पा रहा है और वीर्य के पतला होने के कारण उनकी रुकावट नहीं बन पा रही है, उनकी टाइमिंग नहीं बन पा रही है। जहां उनको एक अच्छा परफॉर्मेंस बेड पर करना चाहिए वहां वो दो से चार मिनट पाँच मिनट के अंदर ही डिस्चार्ज हो रहे हैं और उनका साथी, उनका पार्टनर उनसे पूरी तरह संतुष्ट नहीं है। अंग्रेजी दवाइयाँ भी कई तरह की खा ली, लेकिन बीमारी जड़ से ख़त्म नहीं हो रही है। तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा नुस्खा बताएंगे जिसका इस्तेमाल करके आप इन समस्याओं को पूरी तरह से ठीक कर पाएंगे। तो दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद हुसैन और आप देख रहे हैं Husainhealthcare चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन जरूर दबाएं, इससे हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके लिए आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है, जिसमें पहली चीज़ है तुख्मे कलौंजी। ये तुख्मे कलौंजी आपको लेनी है 85 यानी पिचासी ग्राम। उसके बाद दूसरी चीज़ है ज़ाफ़रान, ये आपको लेनी है 15 ग्राम। ये कश्मीरी ज़ाफ़रान आपको लेनी है। अब आपको करना ये है कि तुख्मे कलौंजी को आप पहले सुखा लें और उसके बाद इसका सफ़ूफ तैयार कर लें, चूरन तैयार कर लें। जब इसका चूरन आप बना लेंगे फिर आप ज़ाफ़रान को भी बारीक कर कर इस चूरन में मिला दीजिए और फिर आप एक हज़ार एम जी के खाली कैप्सूल ले लीजिए, मार्केट से आपको आसानी से मिल जाएंगे। उन कैप्सूल के अंदर आपको ये चूरन जो आपने तैयार किया है कलौंजी का और ज़ाफ़रान का, उसको भरकर कैप्सूल में आपको इन कैप्सूलों को किसी डिब्बी वगैरह में भर के रख लेना है। अब ये कैप्सूल जो हैं वो आपके तैयार हैं। अब आप इनका इस्तेमाल करो सुबह और शाम। इस्तेमाल करने का तरीका ये है, एक कैप्सूल सुबह खाइए नाश्ते से पहले हल्के गर्म दूध के साथ, और एक कैप्सूल शाम को खाइए खाना खाने के बाद हल्के गर्म दूध के साथ। रेगुलर आप इन कैप्सूल का इस्तेमाल करिए। जब आप लगकर इन कैप्सूल को खाएंगे तो ये आपके वीर्य को बनाएंगे, बढ़ाएंगे, गाढ़ा करेंगे, आपके अंदर रुकावट को पैदा करेंगे, आपकी वीर्य वाहिनी को मजबूत करेंगे। जहां पर आप सही से एक डेढ़ दो मिनट भी सेक्स नहीं कर पा रहे हैं, वहां पर आप एक अच्छा परफॉर्मेंस बेड पर कर पाएंगे और अपने साथी को, अपने पार्टनर को पूरी तरह से संतुष्ट कर पाएंगे। वहीं जिन लोगों को तनाव में कमी रहती है, लूज, ढीलापन, इस तरह की शिकायत रहती है, तो वो भी उनकी पूरी तरह से ठीक होगी। और अगर आप ये दवाई नहीं बना सकते तो स्क्रीन पे आपको दवाई दिख रही होगी, Grand Power Capsule, तिला हासिम अली शाह ऑयल, प्योर आयुर्वेदिक देसी जड़ी बूटी से तैयार दवाई है जो स्वास्थ्य भारत से आती है और इसका स्लोगन है हमारा संकल्प स्वास्थ्य भारत। आप इस दवाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कैप्सूल आते हैं सुबह शाम खाने के लिए और ऑयल दिया जाता है लिंग पर लगाने के लिए, मालिश करने के लिए। स्क्रीन पे आपको नंबर दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया गया है, आप वहां से भी इसको ऑर्डर कर सकते हैं। I hope दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।